कनाडा के पब्लिक ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन C B C के Twitter अकाउंट पर Elon Musk ने गवर्नमेंट फंडेड मीडिया का टैग लगा दिया। C B C ने विरोध किया, Elon Musk ने सबूत दिखा दिए। C B C ने कहा कि इतना नहीं, हम सरकार से थोड़ा कम पैसे लेते हैं। Elon Musk ने उनके Twitter अकाउंट पर सरकार से थोड़े कम पैसे लेते हैं का टैग लगा दिया। देखिए Elon Musk के टू मच फन की मजेदार वीडियो। Elon Musk इन दिनों पश्चिमी मीडिया की पोल खोलने में लगे हैं। स्थिति ये हो गई है कि दिग्गज पश्चिमी मीडिया कंपनियां Twitter छोड़ छोड़कर भाग रही हैं। इस पर विस्तार से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आप चैनल को Subscribe कर लें, पूरा वीडियो देखने के बाद शेयर जरूर करें। C B C यानी कैनेडियन ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन, ये कनाडा का डी डी न्यूज है, समझ रहे हैं ना आप, सरकारी न्यूज चैनल। लेकिन समस्या ये है कि ये स्वयं को अब तक स्वतंत्र बताते आ रहे थे। अब Elon Musk ने C B C के Twitter अकाउंट पर गवर्नमेंट फंडेड मीडिया का टैग लगा दिया। ये टैग देखकर C B C का खून खौल गया। उन्होंने तुरंत Twitter को सबक सिखाने के उद्देश्य से कहा कि हम सरकारी फंडिंग से नहीं बल्कि पब्लिक फंडिंग से चलते हैं। Elon Musk ने थोड़ी देर में आंकड़े सामने रख दिए। आंकड़ों में साफ साफ लिखा था कि ट्रूडो सरकार ने ढेर सारा पैसा C B C को दिया है। जब ये आंकड़े सामने आए तो C B C नरम पड़ गया, बोला ठीक है, हम सरकार से पैसे लेते हैं लेकिन कुछ पैसे पब्लिक भी हमें देती है। C B C ने कहा कि सत्तर फीसदी हम सरकार से लेते हैं और बाकी पब्लिक से। तो Elon Musk ने C B C के Twitter अकाउंट पर सत्तर प्रतिशत गवर्नमेंट फंडेड का टैग लगा दिया। अब तो C B C आग बबूला हो गया। Elon Musk ने C B C का मजाक बनाकर जो रख दिया था, ये तो कुछ भी नहीं, इसके बाद जो हुआ उसके बाद C B C ने Twitter ही छोड़ दिया। दरअसल किसी यूजर ने Elon Musk से कहा कि सत्तर प्रतिशत गवर्नमेंट फंडेड सही नहीं है, C B C को थोड़ा डिस्काउंट दे दो। Elon Musk ने कहा ठीक है, दयालुता दिखा देता हूं। और इस बार Elon Musk ने C B C के Twitter अकाउंट पर उनहत्तर प्रतिशत गवर्नमेंट फंडेड का टैग लगा दिया। अब उनहत्तर प्रतिशत गवर्नमेंट फंडेड के टैग के साथ C B C Twitter पर क्या ही पत्रकारिता करता, उसने Twitter छोड़ दिया। और यह पहली बार नहीं है जब Elon Musk ने किसी मीडिया हाउस को सत्य से रूबरू कराया हो। इससे पहले B B C के Twitter अकाउंट पर भी Elon Musk ने इसी तरह से गवर्नमेंट फंडेड का टैग लगा दिया था, जिससे B B C भड़क गया था। और इसी तरह से अमेरिका के ब्रॉडकास्टर N P R यानी नेशनल पब्लिक रेडियो पर भी इलोन ने गवर्नमेंट फंडेड मीडिया का टैग लगाया तो भड़क कर N P R ने भी Twitter छोड़ दिया। Elon Musk के टेकओवर के बाद Twitter किसी मजेदार कॉमेडी शो से भी ज्यादा मजेदार प्लेटफॉर्म बन गया है। Twitter को लेकर, Elon Musk को लेकर आपका क्या कहना है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। चैनल को Subscribe करना ना भूलें। जय हिंद।